हेलो दोस्तों यह जो हिताचे का कॉंप्रेसर है यह मेरा पास दो पीस है जो की बिल्कुल अन्यूजड है एक कॉंप्रेसर आपकर रेगुलर यूज़ करते हो तो 20 साल भी चला जाता है अगर आप इसको वैल मेंटेन रखते हो तो और यह तो सर्फ तीन महीना पुराना है और ज्यादा चला भी नहीं है यह जिस यूनिट में था वो यूनिट अभी हट गया हटके अभी सेंट्रल एसी लग गया तो अभी यह दोना कंप्रेसर मेरे पास है तो दिख सकते हो कि आप इस पर मोडल नंबर लिक्का हुआ है यह ताची ब्रेंडिंग है और आर ट्वेंटे डिटेल्स दे दूँगा और आप मैं चेक करना वाला हूँ इसको इसका आप एंप्यार देखिया और ती पॉइंट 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 इंप्यार करके यह ले रहा है तो प्रेशर बेगरा बिल्कुल सही है तो आप लोगे तो चक्कर के लोगे खराब माल थोरी ना लेगो है तो मुझे यह दोनों ही सेल करना है यह दोनों बिल्कुल सही है आप आग बंद करके ले सकते हो यह नया कंप्रेसर जैसा ही है नया ही है यूज भी तो बिल्कुल न कर लिया तो वो दूसरा कभी भी कोई भी दूसरा वाला ब्रेंड पर नहीं जाएगा और दोस्तों यह दोनों ही ओर्जिनल ही ताची का जो यह से होता है इससे निकला हुआ है तो इतना ही था और अगर आप इंट्रेस्टेट हो इसको खरीदने के लिए तो मुझसे कॉंटेक करसकते हो दोनों सेम हैं इसमें कोई 19 बिसका कोई डिफरेंस नहीं है यह दोनों का मूडल नमबर देख स्कते हो आप सेम है 33n4 134 ए थो आप इसको सर्च करके देख सकते हो कि यह कौन सा मॉडल का कौन सा कॉंपरसर है और यह आ पूरा चेक करेए इसके बाद ही मुझसे कॉंटक करना की चाहिए तो कॉंटक करें नहीं तो अभी क्या कर सकते हूं आपको नहीं चाहिए तो आप क्यों लेगे माल अच्छा हो या बुरा हो अगर आपको नहीं चाहिए तो आप लोगे अगर आपको चाहिए तो आप लोगे Japanese company है जो की reliable है आप इसको आग बंद करके यूज़ कर सकते हैं और इसका जो build quality है बहुत ही अच्छा है हिताची का मुझे दूसरे ब्रेंड का अच्छा है लेकिन हिताची मुझे specially अच्छा लगता है क्योंकि मैं भी खुद हिताची का इसी यूज़ करता हूँ तो इतने है तो इतने हैं